नमस्कार दोस्तों, जय हिंद। Dk Yadav news में आपका स्वागत है। दोस्तों, आज हम देखेंगे pakistani media की एक और लेटेस्ट डिबेट, लेकिन उससे पहले आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें और शेयर करें। आइए देखते हैं वीडियो। जय हिंद, वंदे मातरम।
चमन का मकाम है जहां पर अफगान फोर्सेस ने एक हफ्ते में दूसरी मर्तबा जंग का महाज खोला है, लेकिन इस सब के अंदर अब कुछ ताज़ा तरीन डेवलपमेंट्स हैं, कुछ
दोस्तों, आज फिर पाक अफगान बॉर्डर के ऊपर चमन के मुकाम पे जो है वो दोबारा अफगान फौजियों ने, तालिबान ने पाकिस्तान पे हमला किया और जिससे एक जो शहरी है वो हलाक हुआ और छब्बीस सत्ताईस की जो लोग हैं वो ज़ख्मी हुए।
क्या Afghanistan और Pakistan के बीच वॉर फ्रंट ओपन हो चुका है? क्या Afghanistan और Pakistan एक दूसरे के साथ जंग में दाखिल हो चुके हैं?
हमारे ताल्लुकात की ये हालत हो गई है कि वो जो जिनको जिनके लिए खुराक भी इधर से जाती है, दीगर इश्यूज जो हैं उनमें भी ताउन होता है, हर तरह का ताउन।
लेटेस्ट इस वक्त अपडेट्स वहां से हमें मौसूल हो रही हैं और हमारे इंटेलिजेंस और दिफाई ज़राए कुछ चीज़ें बता रहे हैं। एक जानिब तो मज़ीद तालिबानी फ़ौजें बॉर्डर पर पहुंची हैं जो कि इनके ख़तरनाक अज़ाइम की जानिब एक बड़ा वाज़ेह इशारा कर रही हैं, तो वहीं दूसरी जानिब पाक आर्मी के हेलीकॉप्टर्स दुश्मन पर कहर ढाने लगे हैं। और इस पूरे वकूए की भी तमाम तर तफसीलात हमने हासिल कर ली हैं, किस टाइम पर ये दूसरा बाज़ाब्ता तौर पर, और आपको पता होगा कि डिस्ट्रिक्ट हेडक्वार्टर अस्पताल जो होता है, डीएचक्यू अस्पताल चमन, वहाँ के एमएस ने जो नोटिफिकेशन जारी किया इमरजेंसी नाफिज करके, उसमें लिखा है कि पाक अफगान बॉर्डर पर जंग छिड़ गई है। बलूचिस्तान के तमाम तर अस्पतालों में इमरजेंसी नाफिज कर दी गई है, यानी कि ये मामला इतना सादा नहीं है।
ठीक है नसीर वाघा साहब, पहले दुश्मन हमारे कम थे, जो अब जिनको दोस्त समझा था वो भी दुश्मन बन निकले हैं। क्या हल है इसका, इस सारे ये जो मसला हमने अभी डिस्कस किया है?
अच्छा, मैं आपको ना आज इसकी थोड़ी सी ताज़ा तरीन सूरत हाल बताता हूँ कि आज मैं कस्टम्स के इंतहाई आला हुकाम के साथ एक मीटिंग में था और बिल्कुल एग्जैक्टली चमन बॉर्डर के बारे वहाँ बात हुई, तो मुझे उन्होंने बताया कि चमन बॉर्डर पर अरबों रुपए की जो स्मगलिंग है वो हो रही है और बज़ोर बाजू असले के ज़ोर पर हो रही है। यहाँ पर एक कलेक्टर जो है वो शहीद हो चुका है, कुछ इंस्पेक्टर्स शहीद हो चुके हैं, कस्टम्स के कुछ और अमला भी शहीद हो चुका है। असल में Afghanistan के लोग ये चाहते हैं कि हमें इस स्मगलिंग की खुली इजाज़त दी जाए। अब कुछ अर्सा पहले आपको अगर याद होगा कि लोग अफ़गानी चीज़ों का जिक्र करते थे कि ये Afghanistan से, जिसमें गाड़ियाँ थीं, जिसमें बहुत ज़्यादा ऑटो पार्ट्स थे, बहुत ज़्यादा मेकअप का सामान था और कपड़ा था, बेतहाशा सामान।
आज भी बड़े बड़े ट्राले जब वहाँ पहुँचते हैं तो उनकी ये ख्वाहिश होती है <clears throat> कि ये चेक किए बगैर हमें पाकिस्तान में जाने दिया जाए और जब हम वापस जा रहे होते हैं तो उस वक्त भी हमारे किसी ट्रॉले को चेक न किया जाए। इवन के उसके अंदर जो लोग बैठे होते हैं, ना उनका पासपोर्ट चेक किया जाए, ना उनका वीज़ा चेक किया जाए। वो इस बॉर्डर को मीर साहब ने बिल्कुल सही कहा, एक सॉफ्ट बॉर्डर बनाना चाहते हैं कि जब हमारा दिल चाहे जाएं, जब हमारा दिल चाहे वापस आएं। अच्छा, ये पाकिस्तान के लिए मुमकिन नहीं है, ना हम इसको हज़म कर सकते हैं। ये बाड़ बहुत बड़ा हल था, तोरखम बॉर्डर, ये चमन बॉर्डर, यहाँ बहुत ज़्यादा स्मगलिंग होती रही है, बहुत ज़्यादा लोग शहीद होते रहे हैं और इसके साथ साथ इधर से बेतहाशा दहशतगर्द आए हैं पाकिस्तान के अंदर। अब इस वक्त भी यही होता है, जैसे स्मगलिंग, ह्यूमन स्मगलिंग या सामान की स्मगलिंग, ह्यूमन स्मगलिंग इतना बड़ा इशू वहाँ नहीं है। असल बात है कि उन वो चाहते हैं पाकिस्तान के साथ ट्रेड, वो अब बिल्कुल सही मीर साहब ने कहा, वो इसको ट्रेड का नाम देते हैं। वो चाहते हैं हमारा सारा सामान जाए, हम जो मर्जी करें, कस्टम कौन है, पाकिस्तान कौन है, लेवीज़ कौन है। वहाँ बहुत ज़्यादा तादाद में कस्टम्स हुकाम के चेक पोस्टें बनी हुई हैं, एक पूरा कलेक्ट्रेट है चमन बॉर्डर के ऊपर और वहाँ पे आम तौर पर बड़े ज़बरदस्त कस्टम्स ऑफिसर जो इनको फेस कर सकते हैं उनको लगाया जाता है। मुझे आज बहुत आला एक ऑफिसर कस्टम्स के बता रहे थे कि हमारे लिए चमन बॉर्डर, तोरखम बॉर्डर एक बहुत बड़ा मसला बना हुआ है।
ठीक है, ठीक है, बहुत।
कि Afghanistan और Pakistan के बीच जंग शुरू हुआ चाहती है या जंग शुरू हो चुकी है। इसकी वजह यह है कि ख़बरें कुछ ऐसी ही तशवीशनाक आ रही हैं। हम आपको वैसे तो कुछ दिन से ही बता रहे हैं कि इससे पहले भी अफगान फोर्सेस की तरफ से जो फायरिंग हुई और जो गोलाबारी की गई उसके नतीजे में पाकिस्तानी सिविलियंस और शहरी उसमें जाँ बहक हुए और बड़ी तादाद में ज़ख्मी भी हुए। आज की खबर यह है जो कि बहुत तशवीशनाक खबर है, चमन बॉर्डर पर Pakistan और अफगान फोर्सेस के बीच इस वक्त शदीद किस्म की लड़ाई जारी है और ख़बरें ये बता रही हैं कि अफगान फोर्सेस की तरफ से गोलाबारी की गई है, बड़ी तादाद में गोलाबारी की गई है और वहाँ पर एक शहरी जाँ बहक हो चुका है, एक पाकिस्तानी, और तकरीबन 12 से 15 के बीच लोग ज़ख्मी हो चुके हैं। Pakistan की तरफ से, पाकिस्तानी फोर्सेस की तरफ से जवाबी कार्रवाई हो रही है और जवाबी हमले किए जा रहे हैं। वहाँ पर ज़िला भर में इमरजेंसी नाफिज कर दी गई है और इसके अलावा जो भी इस तरह की जब कोई सिचुएशन पेश आती है तो जो पैरामीटर्स लिए जाते हैं वो लिए जा रहे हैं। तो इससे ऐसा नज़र आ रहा है कि ये हमले रुकने का नाम नहीं ले रहे। और सबसे बड़ी बात जो मैं ये बात कर रही हूँ कि क्या कोई जंग ये शुरू हो चुकी है या होने लगी है, ये क्या होने लगा, उसकी वजह यह है कि अभी तक जो हमले होते थे वो तो टीटीपी की तरफ से होते थे ना, कलअदम तहरीक जमात तालिबान की तरफ से। तो हम ये कहते थे कि उनसे तो हमारी बहुत जो है वो अब दुश्मनियाँ बहुत देरीना हो चुकी हैं, तो उनसे तो ये एक्सपेक्टेशंस होती हैं। लेकिन अफगान फोर्सेस की तरफ से अगर एक वाक़या ऐसा हुआ था तो उसके बाद ये समझा गया कि पाकिस्तान की तरफ से वहाँ पर कांटेक्ट किया गया और काबुल में, आपको याद है मैंने आपको कुछ दिन पहले बताया था कि उसी वक्त जब वो गोलाबारी हुई थी तो पाकिस्तान अथॉरिटीज़ की तरफ से काबुल में राब्ता किया गया था और उनसे पूछा गया था कि ये क्या है। तो उसके बाद ऐसा महसूस हुआ कि जो भी हुआ है अब वो नहीं होगा, लेकिन ये सिलसिला बढ़ता चला जा रहा है और हमले होते चले जा रहे हैं। मैं ऐसा करती हूँ कि आपके सामने वो ख़बरें रख देती हूँ जो कि बताई जा रही हैं इस वक्त। हम
अब ज़ाहिर बात है आईएसपीआर का एक ही काम है, प्रेस रिलीज जारी कर दी और बस ये कर दिया, और तो वो कुछ कर नहीं सकते। हम ना तो वहाँ पे जो है वो अफ़गानियों को मार सकते हैं, क्योंकि पाकिस्तान पिछले पचास साल से Afghanistan में इतनी ज़्यादा इन्वेस्टमेंट कर चुका है, अफ़गान अवाम पहले ही पाकिस्तान के बड़ी खिलाफ है। प्रॉब्लम किधर है? प्रॉब्लम सिर्फ एक है दोस्तों, और उस प्रॉब्लम को हम हल नहीं करना चाहते। प्रॉब्लम यह है कि अगर पाकिस्तान की लीडरशिप चाहती है हमारे Afghanistan के साथ मसले हल हो जाएं तो अपनी पार्लियामेंट को आके बता दें कि हो क्या रहा है। जब पाकिस्तान की जो एस्टैब्लिशमेंट है वो इंटरेस्टेड ही नहीं है कि मसला पार्लियामेंट में आए, और पाकिस्तान के सियासतदान इंटरेस्टेड ही नहीं है इस चीज़ में कि जो पाक अफगान बॉर्डर के ऊपर हो रहा है उसके बारे में एक सिविलियन फेस आए इस सारी पॉलिसी को, तो फिर ऐसे ही होगा जिस तरह ये सारा कुछ हो रहा है और कुछ तब्दील होने वाला नहीं है। अब देखें, Afghanistan जो है वो एक लैंडलॉक मुल्क है, सारी दुनिया को पता है। एक तरफ ईरान है, तुर्कमानिस्तान है, ताजिकिस्तान है, पाकिस्तान है, और हम उनके लिए एक बड़ी, जिसे कहते हैं ना, एक स्पेस देते थे। अगर आपको याद हो, जैसे ही ये कहा गया था कि जब अफगान तालिबान ने जगह संभाल ली, जब वो पावर में आ गए, पाकिस्तान ने लुडियाँ डाली, मिठाइयाँ डाली। जनरल फैज़ हमीद साहब जो आजकल सुना है सियासत ज्वाइन कर ली है उन्होंने, और उन्होंने भी चकवाल में आज ही कुछ शायद एक अपने भाई घर में कोई जलसा।
इकोनॉमी का सोचना चाहिए, लेकिन यहाँ पर हो क्या रहा है कि मज़ीद तबाही की तरफ बढ़ते चले जा रहे हैं। अच्छा, पाकिस्तान की अगर हम बात करें तो उसमें यह है कि ये खबरें जो कि इस वक्त लाइमलाइट में होनी चाहिए, जिस पे बताना चाहिए कि ये हो रहा है वहाँ पर, लेकिन हमारी जो तरजीहात हैं, हमारी जो प्रेफरेंसेस हैं वो क्या हैं वो आप जानते हैं। वो ये है कि यहाँ पर सियासत में क्या हो रहा है, इमरान खान ने क्या कहा है, और इसके अलावा इलेक्शन कब होने जा रहे हैं और कब होंगे। तो इलेक्शन जो कि नेक्स्ट ईयर होने हैं, क्या ये जो सिचुएशन एक बनती चली जा रही है तो ये क्या होगा, या क्या इसको रोकने के लिए कोई और अथॉरिटीज़ या ये कि इंटरनेशनल कम्युनिटी जो है इसको देख रही है। देखिए वो तो आने वाले दिन हमें बताएंगे, बल्कि आने वाले चंद घंटे हमें बताएंगे आगे क्या होने जा रहा है। लेकिन अगर ये सिर्फ वाक़यात भी हैं, हम ये कहें कि झड़पें हो रही हैं और जंग शुरू नहीं हुई, तो झड़पें भी जिस तरह हमें लेकर जा रही हैं कोई अच्छी सूरत हाल तो नहीं है। अब अगर पाकिस्तान और Afghanistan के हम ताल्लुकात की बात करते हैं तो हम जानते हैं ताल्लुकात तो ठीक नहीं हैं काफ़ी अरसे से, यानी ये कि जब तालिबान की हुकूमत नहीं थी उस वक्त भी पाकिस्तान की तरफ से, हमारी तरफ से यही एक स्टैंड था कि वहाँ पर हमारे ख़िलाफ़ कार्रवाइयाँ होती हैं और वहाँ पर भारत मौजूद है और वो फुटप्रिंट्स और वो सब बात की जाती थी। जबकि उसके बाद तालिबान जब वहाँ पर आए, तालिबान की हुकूमत आई, तो हमने ये सोचा कि अब रावी चैन ही चैन लिखता है, अब सब कुछ ठीक होगा। इसकी वजह यह है कि जैसे कि पूरी दुनिया कहती हुई नजर आई कि जनाब इनकी हुकूमत बनवाने में जो है वो हमने बड़ा किरदार अदा किया।
नमस्कार दोस्तों, जय हिंद। दोस्तों, पाकिस्तानी फ़ौज पर अफगान forces ने दूसरे एक हफ्ते में दूसरा बड़ा हमला किया है, जिसमें एक की मौत हो गई है और पच्चीस से छब्बीस लोग घायल हो गए हैं। पाकिस्तान और Afghanistan के बीच बड़ी जंग छिड़ने की आशंका है, क्योंकि Afghanistan आए रोज़ पाकिस्तानी फ़ौज पर काफ़ी ज़्यादा हमले कर चुका है। पाकिस्तानी फ़ौज पर लगातार हो रहे हमले से पाकिस्तानी बौखला गए हैं। पाकिस्तानियों का कहना है कि हर एक चीज़ तालिबान और Afghanistan के लिए हमारे मुल्क से जाती है, लेकिन फिर भी हमारी फ़ौज पर हमला करते हैं। पाकिस्तानियों का आरोप है कि Afghanistan हमारे हमारे यहाँ से काफ़ी ज़्यादा सामान ले जा रहे हैं, फिर भी हमारी फ़ौज पर हमला कर रहे हैं। पाकिस्तानी फ़ौज पर एक हफ्ते में दूसरा बड़ा हमला हुआ है, क्योंकि तालिबान की हुकूमत जब आई थी तब पाकिस्तान ने जश्न मनाया था। अब उसको जश्न का रंग फीका पड़ चुका है, क्योंकि तालिबान अब पाकिस्तान से ऐलान जंग कर चुका है। पाकिस्तान की तरफ से अब सभी को समझ में आ गया है कि हमने तालिबान की हुकूमत बनवाने में बहुत बड़ी गलती की थी, क्योंकि उस वक्त का पाकिस्तान का आर्मी चीफ बाजवा भी और पाकिस्तान का आईएसआई का चीफ फैज़ हमीद भी Afghanistan गया था, लेकिन अब पाकिस्तान पछता रहा है। आपकी क्या राय है कमेंट में ज़रूर शेयर करें। यदि आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो पसंद आए तो लाइक करें, कमेंट करें और शेयर करें। जय हिंद, वंदे मातरम।